So hello guys, welcome to the new video. और आज आए हैं हम एक और वीडियो लेके। सो आज हम बनाने वाले हैं Egg benedict, या आप poached egg भी बोल सकते हैं। तो कुछ स्पेशल आज होने वाला है, ये मेरी क्रिएटिविटी है। आज हम लेने वाले हैं स्वीट पोटैटो अपने Egg benedict के लिए। सो सबसे पहले मैं यहाँ पर पानी चढ़ा देता हूँ अपने स्वीट पोटैटो को बॉयल करने के लिए। सबसे पहले आप स्वीट पोटैटो को बॉयल कर लीजिए। ये जो क्रिएटिविटी है, ये जो डिश है, मैंने अपने ही मतलब अपना प्लान करके बनाई है। होप आपको ज़रूर पसंद आएगी। आप ये breakfast में दे सकते हैं, अपने अलाकार्ट में या अपने मेन्यू में भी ऐड कर सकते हैं। तो बॉयल करने के बाद आप स्वीट पोटैटो को ठंडा कर लीजिए और उसके बाद उसकी स्किन जो है उसे आप पील कर लीजिए अच्छे से। तो यहाँ पर मैंने स्किन को पील कर लिया है स्वीट पोटैटो के। और जैसे कि नाम से आपको पता चल ही रहा है, स्वीट पोटैटो मतलब ये हल्का सा स्वीट होता है। तो इसमें आप सॉल्ट पेपर की सीजनिंग भी करेंगे। यहाँ पर मैं ग्रेट कर दूंगा स्वीट पोटैटो को अच्छे से। और ग्रेट जब आप करें तो ध्यान रखिए कि ज़्यादा आप पतले स्लाइसर, मतलब आप देख सकते हैं कितने मोटे से मैंने किया है, इसका जो साइज़ है। ज़्यादा पतला करेंगे तो ये ज़्यादा मैसी हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर मैंने सीजनिंग कर ली है सॉल्ट और ब्लैक पेपर की। हल्का हल्का इसे आप हाथ से या स्पैचुला से मैश कर लीजिए, ज़्यादा भी नहीं करना है क्योंकि इसमें जो है पानी हो सकता है और ये ज़्यादा सॉफ्ट हो सकता है। तो इसे हल्के हाथों से आपने घुमा देना है। और उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा चाइव्स और यहाँ पर मैं पार्मेसन चीज़ भी थोड़ा सा ऐड कर दूंगा। दोबारा से हल्के हाथों से इसे आप घुमा दीजिए और इसे एक डो की तरह आप बना दीजिए। चलिए अब हम इसकी टिक्की बनाते हैं, पेटी बनाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले एक प्लेट ले लेता हूँ। ऑयल लगाया जिससे कि ये चिपकेगा नहीं। यहाँ पर एक मैंने राउंड मोल्ड ले लिया है जिससे कि शेप आएगा राउंड में। तो हल्का सा जितनी पेटी होती है उसके हिसाब से हमने यहाँ पर हमारा जो मिक्सचर है, हमारा जो डो है उसमें डाल देंगे और हल्का हल्का मैश करके, हल्का हल्का ऊपर से प्रेस करके इसे हम टिक्की के शेप में, पेटी के शेप में हम इसे बना देंगे। तो ये हमारी एक पेटी तैयार हो चुकी है, देख सकते हैं कितनी प्यारी लग रही है। इसी तरह से मैं एक और पेटी बना देता हूँ। मैं यहाँ पर 2 एग का यूज़ करने वाला हूँ, तो यहाँ पर मैं 2 पेटी का यूज़ कर लूँगा। बहुत ही अच्छी डिश है। आप एक तरह से मतलब इसे आप हेल्थी डिश भी आप बोल सकते हैं क्योंकि स्वीट पोटैटो हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। बटर ले लिया है मैंने इसे हल्का सा फ्राई करने के लिए, शैलो फ्राई करूंगा। आप ऑलिव ऑयल भी ले सकते हैं अगर आप चाहे तो। बटर में थोड़ा और अच्छा फ्लेवर आता है तो मैंने बटर का यूज़ किया है। इसमें चॉइस है, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने स्वीट पोटैटो को डाल दिया है, जो हमारा पेटी बना है उसे मैंने ऐड कर दिया है और इसे हम अच्छे से शैलो फ्राई आप बोल सकते हैं, फ्राई कर देंगे।
ज़्यादा भी इसे फ्राई नहीं करना है, ज़्यादा करने से ये मैशी हो सकता है क्योंकि इसमें पानी की मात्रा है। यहाँ पर मैंने पानी चढ़ा दिया है जो कि मेरे poached egg के लिए है। तो poached egg बनाने के लिए सबसे पहले आप पानी चढ़ा दीजिए और उसमें आप विनेगर या सॉल्ट ऐड कर दीजिए। मेरा पेटी ऑलमोस्ट बन चुका है। सो 2 पेटी मेरी यहाँ बन चुकी है और अब इन्हें मैं ओवन में डाल रहा हूँ हल्का सा रोस्ट करने के लिए। आप चाहे तो इसे रोस्ट भी कर सकते हैं या अगर आप नहीं करना चाहे तो आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने 2 एग ले लिए हैं अलग अलग बॉल में, जो कि मैं poached egg बनाने वाला हूँ। हमेशा याद रखिए कि जब भी आप poached egg बना रहे हैं तो डायरेक्ट एग जो है आप पानी में ना डालें, जिससे कि आपका एग फट सकता है या पानी ख़राब हो सकता है। तो बॉल में ले लीजिए और उसके बाद पानी में डालिए। दोनों पेटी मेरी तैयार हो चुकी हैं, इन्हें मैं निकाल दूंगा। ये अब गर्म है और अपने शेप में अच्छे से आ चुकी है। यहाँ पर मैं ऑलिव ऑयल ले लूँगा। हम ऐड करने वाले हैं इसमें स्पिनच। स्पिनच मैंने पहले से सौते किया हुआ है, इसमें थोड़ा सा गर्म कर दूंगा। सौते करने के लिए आप गार्लिक का, अनियन का भी यूज़ कर सकते हैं और हल्का सा इसमें आप क्रीम भी ऐड कर सकते हैं क्योंकि हल्का सा ड्राई है अभी, तो थोड़ा सा इसमें मैं क्रीम और सीजनिंग भी ऐड कर दूंगा जो कि मैंने पहले नहीं की थी। स्पिनच हम ऐड करने वाले हैं अपने स्वीट पोटैटो के ऊपर, तो यहाँ पर थोड़ा सा क्रीम भी मैंने ऐड कर दिया जिससे कि हल्का सा क्रीमी हो गया। हॉलैंडाइज सॉस हमारी तैयार है, इसे मैं हल्का सा ले लूँगा अपने लिए और इसे गर्म कर दूंगा क्योंकि हॉलैंडाइज सॉस का गर्म होना बहुत ज़रूरी है, तभी ये अच्छे से अपने शेप में आएगा। चलिए, हर चीज़ हमारी तैयार है, सालमन भी मेरे तैयार है। अब हम करते हैं प्लेटिंग। बहुत ही सिंपल डिश है, आप अपने breakfast में अपने गेस्ट को दे सकते हैं और आपके गेस्ट जो है वो ज़रूर खुश हो जाएंगे। होप आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा होगा। अगर अच्छा लग रहा है, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट में अपने थॉट्स ज़रूर बताइए कि ये रेसिपी आपको किस तरह से लगी और आपने इसको ट्राई किया कि नहीं किया। यहाँ पर मैंने क्रीम चीज़ ऐड कर दिया है, मेरा स्पिनच का बेस लग चुका है, poached egg मेरे बन चुके हैं। मैं एक एक poached egg यहाँ पर डाल दूंगा एक एक पेटी के ऊपर और इस तरह से हम अपना जो एग है poached egg वो उसे ऐड कर देंगे। poached egg मैंने यहाँ पर मीडियम बनाया है, आप इसे वेल्डन ना करें। poached egg हमेशा रेयर या मीडियम में अच्छा लगता है, वेल्डन करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैं हॉलैंडाइज सॉस को ऐड कर दूंगा ऊपर से, हल्का हल्का हॉलैंडाइज सॉस में ऐड कर दीजिए। और अब थोड़ी सी गार्निश यहाँ पर सालमन भी आप देख सकते हैं मैंने ऐड किया है। सालमन भी काफ़ी हेल्थी है, ये स्मोक सालमन मैंने ऐड किया है। अगर आपके पास स्मोक सालमन नहीं है तो आप जस्ट poached egg दे सकते हैं अपने गेस्ट को। ऊपर से मैंने पार्मेसन चीज़ को फाइनली ग्रेट कर दिया है। नॉर्मली मैंने पहले भी ये बनाया था तो मैंने ट्रफल जो है ब्लैक ट्रफल इसके ऊपर ऐड किया था तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। और ये मेरी ऑलमोस्ट डिश बनके तैयार हो चुकी है। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।
अगर आप चाहते हैं कि किसी वीडियो पे, किसी कंटेंट पे, किसी टॉपिक पे मैं आपके लिए रेसिपी लाऊं या इन्फॉर्मेशन लाऊं तो ज़रूर मुझे कमेंट में बताइएगा और मैं आपके लिए वीडियो ज़रूर लाऊंगा। इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए, जो कि है Desi Vlogger, और सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं बहुत सारी नॉलेज, इन्फॉर्मेशन और रेसिपी आपके लिए लाते रहता हूँ। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। See you then, see you in the next video. Bye.